विपक्षी एकता को लेकर जो मुहिम नीतीश कुमार ने शुरू की है, जल्द ही उसके परिणाम निकलने की उम्मीद जताई जा रही है और ये बताया जा रहा है कि शायद शुक्रवार तक कुछ तारीख निश्चित हो जाएगी। हमारे साथ जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता हैं नीरज कुमार, उनसे जान लेते हैं। नीरज जी, ये माना जा रहा है कि जो मुलाकात हो चुकी है, अब तारीख तय करना है, जगह तय करना है, तो शायद शुक्रवार तक कुछ खबर आने की उम्मीद है।
विपक्ष की एकता का मुहिम जो बिहार मॉडल है, जो गैर भाजपा मोर्चे की एकजुटता बिहार में दिखाई पड़ी, उस, उसका असर अब कर्नाटक में भी दिखाई पड़ा। कर्नाटक में भारतीय जनता पार्टी को हनुमान जी भी मदद करने को तैयार नहीं हुए। तो ऐसी स्थिति में एक नई सियासत कि गैर भाजपा दलों की एकजुटता का यह केंद्रीय नेतृत्व को तय करना है। लेकिन इतना तय है कि जो वातावरण बन रहा है, कर्नाटक चुनाव, दिल्ली में न्यायालय के फैसले के बाद अध्यादेश के द्वारा दिल्ली सरकार को नियंत्रित करने की तैयारी, ऐसी स्थिति में क्षेत्रीय दलों की एकजुटता और कांग्रेस सहित तमाम विपक्षी दलों की एकजुटता का एक बड़ा आकार स्वरूप ले रहा है। इसलिए हमारी उम्मीद है कि वो बैठक जल्द ही तय होगा और उसके जल्दी नतीजे भी आएंगे।
ये कांग्रेस और केजरीवाल क्या साथ में आ पाएंगे?
भाई अब बिहार के अंदर देखिए ना भाई क्या स्थिति थी, आज बिहार के अंदर एकजुटता हुआ कि नहीं? नहीं तो क्षेत्रीय दलों को समाप्त करने की कवायद हो रही है। कोर्ट के फैसले के बाद अध्यादेश ला रहे हैं ये पूरे। अब तक तो ये केवल यह कर रहे थे कि सीबीआई, ईडी, IT, ये फॉर्मूला इनका फेल कर गया। अब अध्यादेश के माध्यम से आए हैं और कर्नाटक चुनाव परिणाम आने के बाद तो और बेचैनी बढ़ गई है। इसलिए वो सवाल स्थानीय स्तर पर तय हो जाएगा। बड़े लक्ष्य के लिए बड़ा बड़ा दिलो दिमाग से तैयारी होती है।
अच्छा, ममता बनर्जी ने जो कहा है, जो प्रस्ताव दिया है कि जहां जहां कांग्रेस कमजोर है वहां क्षेत्रीय दलों को सपोर्ट करे, तो इसका मतलब क्या माना जाए कि क्या कांग्रेस अपनी स्थिति को कमजोर करते जाए, कांग्रेस ज़्यादा से ज़्यादा क्षेत्रीय दलों को को मौका दे, तो फिर कांग्रेस का क्या वजूद रह जाए?
नहीं, देखिए, कांग्रेस पार्टी का भी लक्ष्य है कि 2024 में और इसके जल्द नतीजे भी आए। राहुल गांधी की यात्रा और जिस ढंग से संसद की सदस्यता उनकी खत्म की गई आनन फानन में, तो एक नई परिस्थिति है। अब बिहार के अंदर में तो कांग्रेस साथ में है कि नहीं, सीपीआई माले साथ है कि नहीं? तो मैं बार बार बोलता हूं कि बिहार मॉडल जो है वह प्रभावी मॉडल है और इसी दिशा में हमको लगता है ये सब सीटों का सामंजस्य कोई समस्या नहीं है। मूल नीति पर होना चाहिए कि भाई 2024 में वैकल्पिक राजनीति का एजेंडा खड़ा होगा कि नहीं, यह महत्वपूर्ण विषय है।
एक और चर्चा सामने आ रही थी कि जीतन राम मांझी नाराज चल रहे हैं और कुछ बड़े फैसले ले सकते हैं। इससे पहले भी उन्होंने एक सभा में इस बात की घोषणा भी की।
माननीय जीतन राम मांझी जी ने कहा है कि हम रहेंगे नीतीश कुमार जी के साथ और चाहे कितना कवायद कोई कर ले, हम पार्टी के संरक्षक हैं, इसलिए ऐसा कोई बात नहीं है। उनके उनके पुत्र हैं सरकार में शामिल, उनकी पार्टी के विधायक हैं सरकार के साथ खड़े, मजबूती के साथ खड़े हैं।
क्या PATNA में जो विपक्षी एकता को लेकर के जो मीटिंग होनी है, यह माना जा रहा है कि PATNA में हो सकती है वो?
अब ये स्थान के बारे में और तिथि के बारे में हमको अधिकार भी नहीं है, लेकिन इतना तय है कि विपक्षी एकता की बैठक होगी। अधिकतम दलों को एकजुट करने की कवायद चल रही है।
तो अभी फिलहाल समय और स्थान क्लियर नहीं किया जा रहा है जेडीयू की तरफ से, लेकिन इतना तय है कि जल्द ही ये बैठक होने वाली है। हालांकि ये ज़रूर है कि चुनौतियां बहुत सारी हैं सभी दलों के सामने में जो विपक्षी दल हैं, लेकिन देखना दिलचस्प होगा कि किस तरह से विपक्षी एकता को एकजुट करते हुए बैठक हो पाती है। कैमरा पर्सन सुनील के साथ आशुतोष चंद्रा, kashish news, PATNA.